कैसे शुरू करें टॉयलेट क्लीनर बनाने का बिजनस लेकिन उससे पहले अगर आप ने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं कितने जगा की होगी जरूरत इस बिजनस में जगा बिजनस के स्थर पर निर्भर करती है अगर आप छोटी स्थर पर एक मशीन के साथ शुरू करते हैं तो आप घर के एक छोटी से कमरे से भी शुरूआत कर सकते हैं बड़े स्तर पर शुरू करने पर जादा मशीन की ज़रूरत होगी, जिसके लिए आपको लगबग 200 से 500 स्क्वेर फीट जगा की ज़रूरत पड़ेगी, जहां आप मशीन और रॉब मटीरियल रख सकते हैं. ट्यूलेट क्लीनर बनाने के लिए रॉब मटीरियल, हाइड्रो क्रॉलिक एसेट, एसेट थिकनर, सीटेसी, एसेट कलर, परफ्यूम, पानी, पाकेजिंग के लिए डिप बे. ज़रूरी मशीन, इस बिजनस के अंदर मशीन की ज़रूरत प्रोड़क्शन के ऊपर निर्फर करती है, क्योंकि छोटे स्थर में मैन्यूल मशीन से काम चल जाएगा, लेकिन बड़े लेवल पर प्रोड़क्शन करने के लिए आटोमेटिक मशीन की ज़रूरत परती है. टॉलर क्लीनर बिजनस के अंदर तीन प्रकार की मशीन आती है, मैन्यूल मशीन, सेमी आटोमेटिक मशीन, आटोमेटिक मशीन. कितना होगा इन्वेस्ट में? इस बिजनस को करीबन 10,000 से लेकर लागों रुपए तक शुरू किया जा सकता है. इसलिए आप अपने बज़र के हिसाब से ये बिजनस शुरू कर सकते हैं, लेकिन बड़े लेवल के बिजनस के लिए बहुत से चीजों पर अलग-लग इन्वेस्टमेंट करनी परती है, जैसे जगा, मशीन, ड्रॉम मटीरियल आदी, जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट अपने बिजनस के बारे में अगर किसी को पता नहीं है, तो बिजनस नहीं चलता है, आप अपनी सामान के ऑनलाइन लिंक को शेयर करके ग्राकों को अपनी तरफ आकरशित कर अपने प्रोड़क्ट की मार्केटिंग कर सकते हैं, आप पैंफलेट या आकरशक पोस्टर के जर अपने प्रोड़क्ट का प्रचार कर सकते हैं, किन-किन जरूरी लाइसेंस के अविशकता होगी, इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको GST नंबर लेना होगा और ट्रेडमार्क रिजिस्ट्रेशन भी कराना होगा, इसके साथ ही इस बिजनस में क्यामिकल का इस्तिमा अपने अर्टर ना आए, मार्केट में अनेको कमपनीज के टॉयलेट क्लीनर मौजूद हैं, इन सब के बाब जूद, आज मार्केट में टॉयलेट क्लीनर की काफी दिमांद है, अगर आप अच्छी क्वालिटी का टॉयलेट क्लीनर तयार करते हैं, साथ ही सही तरीके से इस झाल झाल